दोस्तो अपने अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर लें और बगल वाले घंटे को भी दबादें क्योंकि हम लाते रहते हैं नए-ने बिजनिस आइडियाज और नए नी जैनकारी के वाला के लिए दोस्तो आज हम आपसे बात करेंगे पेपर बैक बिजनिस के बारे में दोस्तो यह बिजनिस बहुत ही अच्छा बिजनिस है जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि सरकार ने पालिथीन और प्लास्टिक बैक पर बैन लगा दिया है जो वाता वरण में रहने वाले जीव चाहे के लिए जो है यह प्लास्टिक के पालिथीन है यह बहुत ही खानिकारक होते हैं तो इस तरह से सरकार भी पेपर बैक बिजनिस के बारे में बढ़ावा दे रही है तो ऐसे में पेपर बैक का जो बेवसाय है वो आपके लिए बहुत ही अच्छा सामिक हो सकता है आज हम आपसे बात करेंगे तो दोस्तों पेपर बैग का व्योसाय शुरू करने के लिए आपको अपने इस्थानिये नगर निगम से ट्रेड लाइसेंस लेना होगा और इसके साथ-साथ उर्दोंग आधार नंबर भी लेना होगा इसके बाद आप ये बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं दोस्तों इसके अलावा आप MSME के माध्यम से सरकार की स्कीम के तहट खादी ग्राम उद्दों ग्युवाग से लोन भी ले सकते हैं और आप इस बिजनेस को स्टार्ट कर सकते हैं दोस्तों आप बात आती है इसमें कौन सी मसीन उज़ होगी तो उसके बारे में मैं आपको पता दूँ दोस्तों इसमें जो मसीन प्रियोग में लाया जाएगा वो आप इंडिया मार्ड की वेपसाइट पर जा करके अलग-अलग कीमत की मसीने देख सकते हैं और वहां से आप आडर दे करके आप अपने घर पर मंगवा सकते हैं दोस्तों जो मसीने हैं वो पांच लाग से ले करके बीस लाग तक के आटोमेटिंग मसीने अलग-अलग कीमत में आपको मिल जाएंगी अब मैं आपको बता दो जो इसकी प्राइस है वो मेंली डिपेंड करता है इसकी मोटर स्पीड पर असल में जो इसकी मोटर स्पीड होती है अगर आप प्राइस इसमें ज्यादा लगाएंगे तो उसकी जो मोटर स्पीड होगी वो ज्यादा होगी और जो उसका प्रोडक्शन की छमता होगी वो अधिक होगी अगर आप सस्ती मसीन ले रहे हैं तो उसकी motor speed कम होगी तो उसका जो प्रभाव सिध्या पड़ेगा उसके production पर पड़ेगा यानि उसका production कम होगा तो आप अलग अलग प्रकार की मसीने दे करके वहां से आप अपने हिसाब से अपने बजट के हिसाब से आप ले सकते हैं अब बात करते हैं रा मटेरियल की इसमें कौन-कौन से रा मटेरियल व्योग में लाए जाते हैं तो वह मैं आपको बता दे रहा हूं दोस्तों इसमें पहला है Paper roll, दूसरा है printing inks, हो logo's होंगे लोगों को प्रिंट करने के लिए प्रिंटिंग की आओ सकता होगी अब दोस्तों बात आती है कि आप इसे बेचेंगे कहां पर तो आप इसे सापिंग माल में बेच सकते हैं इस्टेशनरी साफ पर बेच सकते हैं ग्रासरी साफ पर बेच सकते हैं फूट एंड वेजटेबल साफ पर बेच सकते हैं मेडिकल साफ पर बेच सकते हैं क्योंकि बेजिटेबल साफ मेडिकल साफ इन सब पर इन सब दुकानों पर जो है बहुत ज्यादा इसकी डिमांड होती है तो आप वहाँ पर संपर करके सीधा आप वहाँ पर अपने माल को दे सकते हैं इसके लिए आपको जो स्थान का चुनाओ करना होगा वह बहुत ही अच्छा स्थान होना चाहिए जहां पर मारिकर्ट होना हो या जहां पर ज्यादा से ज्यादा लोग आते जाते हों तो वहाँ पर जो है आपको इसे खोलना होगा और एक चीज और विस्टेस आपको ध्यान रखना है कि वहाँ पर जो है इलेक्ट्रिसिटी की आवस्ता होगी आपको तो इलेक्ट्रिसिटी वहाँ पर होनी चाहिए और वाटर भी होना चाहिए अब इसके बाद मैं आपको मैं बता दे रहा हूं कि जो मसीन है अलग-अलग मसीने जो होती है इसकी जो प्रडक्शन छमता होती है वो क्या है और कितने कीमत में ये मसीन जो है मिलेगी तो दोस्तों जो automatic without printing machine है यानि इसमें जो printing होगा वो साथ में नहीं होगा इसकी कीमत लगभग है 5 लाख रुपे और दोस्तों ये 120 पीस एक मिनिट में निकालती है दूसरी machine है जो वो है automatic with two color printing यानि दो color साथ में प्रिंट करेगी वो machine और उसकी कीमत है लगभग 6 लाख रुपे और वो भी 120 पर पीस एक मिनिट में निकालेगी यानि 120 पीस पर मिनिट में निकालेगी दोस्तों आपको इस machine में सभी चीजों को लोड कर देना होता है इसके बाद आप आराम से बैट करके machine की देख भाल करते रहना है और आपको इसमें ज़्यादा कुछ करना नहीं है दोस्तों जब आपका बैट बनकर के तयार हो जाएगा इसके बाद आपको अपने size के हिसाब से cutting करनी होगी इसके बाद में फिर pressing machine से किनारों को प्रेस करना होगा इसके बाद printers की मदब से इस पर printing करनी होगी इसके बाद में आपके पास जो strings होगी उसे hole में machine के दोरा attach करना होगा फिर आपका बैग जो है वो बिक्री के लिए बनकर के तयार हो जाएगा तो दोस्तों एक बैग आपका जो तयार करने में लगभग पैसा लगेगा वो लगेगा साढ़े तीन रुपए यानि तीन रुपए पचास पैसे के असपास एक बैग तयार करने में आपका जो है खर्चा आएगा रा material से इसके बाद आप अपने हिसाब से बैक्स के दामों को कुछ बढ़ा करके और आराम से आप जो है इसे शेल कर सकते हैं बेज सकते हैं तो दोस्तों काफी अच्छा बिजनेस है अगर आप करना चाहते हैं अगर आपके पैस पैसा है तो आप आराम से इस बिजनेस को स्टार्ट कर सकते हैं और इसमें काफी संभावना है इसमें जो है बहुत ही अच्छा बिजनेस है दोस्तों उम अ कि और हमारे चैनल को आप फ्री में सब्सक्राइब हैं और सब्सक्राइब करने के बाद में बेल आइकन बिल्कुल दबारा बूलें दोएब दोस्तों अगर झाल झाल